आंवला और उसके जूस के फायदे, उपयोग। छोटे आकार का साधारण सा फल आंवला औषधीय गुणों की खान है। यही वजह है कि इसे कई शारीरिक समस्याओं के घरेलू उपचार के तौर पर इस्तेमाल में लाया जाता है। वहीं आयुर्वेद में भी कुछ गंभीर समस्याओं से राहत दिलाने के लिए इसे एक औषधि के तौर पर प्रयोग में लाया जाता है। बीमारी के पूर्ण उपचार के लिए डॉक्टरी परामर्श अति आवश्यक है। आंवला के फायदे, बेनिफिट्स ऑफ एमला। वजन घटाने में मददगार। मोटापे की समस्या से जूझ रहे लोगों के लिए आंवला फायदेमंद साबित हो सकता है। दरअसल NCBI, National Centre for Biotechnology Information के मुताबिक आंवले पर किए गए एक शोध से इस बात की पुष्टि होती है। चूहों पर किए गए इस शोध में माना गया कि आंवले में एंटीओबेसिटी यानी मोटापे की समस्या से राहत दिलाने वाला गुण पाया जाता है। इस तथ्य के आधार पर यह माना जा सकता है कि आंवला का उपयोग कर मोटापे की समस्या से कुछ हद तक राहत पाई जा सकती है। हृदय स्वास्थ्य के लिए लाभकारी। हृदय संबंधी जोखिमों को कम करने और हृदय स्वास्थ्य को बनाए रखने के लिए भी आंवला को उपयोग में लाना फायदेमंद माना जा सकता है। इस संबंध में Indian Journal on of Pharmacology द्वारा आंवला पर एक शोध किया गया। शोध में पाया गया कि आंवला का सेवन बढ़े हुए लिपिड को कम करने के साथ ही बढ़े हुए ब्लड प्रेशर को भी कम करने में सहायता कर सकता है। ये दोनों हृदय से संबंधित जोखिम कारक हैं, इसलिए यह कहा जा सकता है कि आंवला के औषधीय गुण हृदय स्वास्थ्य को बनाए रखने में अहम भूमिका निभा सकते हैं। फिलहाल हृदय स्वास्थ्य पर आंवला के प्रभाव को और गहराई से समझने के लिए अभी इस संबंध में और शोध किए जाने की आवश्यकता है। बिटीज ब्लड शुगर को करे नियंत्रित। डायबिटीज की समस्या से पीड़ित व्यक्ति भी आंवला का उपयोग कर इस समस्या में राहत पा सकते हैं। यह बात कर्नाटक के फादर म्यूलर मेडिकल कॉलेज की रिसर्च डेवलपमेंट सेल द्वारा किए गए एक शोध से प्रमाणित होती है। इस शोध में पाया गया कि आंवला में gallic acid, gallotannin, ellagic acid और कोरिलागिन नाम के खास तत्व मौजूद होते हैं। ये सभी तत्व एंटीऑक्सीडेंट, मुक्त कणों के प्रभाव को नष्ट करने वाला प्रभाव प्रदर्शित करते हैं। वहीं शोध में यह भी माना गया कि इसी एंटीऑक्सीडेंट प्रभाव के कारण ही यह तत्व एंटीडायबिटिक प्रभाव भी प्रदर्शित करते हैं, जो बढ़े हुए ब्लड शुगर को नियंत्रित करने में मदद कर सकता है। आंवला के औषधीय गुण के कारण कैंसर जैसी घातक बीमारी से बचाव और रोकथाम के लिए भी आंवला का सेवन लाभकारी सिद्ध हो सकता है।
दरअसल, कर्नाटक के फादर म्यूलर मेडिकल कॉलेज द्वारा आंवला पर की गई एक रिसर्च में पाया गया कि इस फल में कीमो प्रिवेंटिव प्रभाव पाए जाते हैं, जो कैंसर से बचाव में मददगार हो सकते हैं। साथ ही शोध में जिक्र मिलता है कि आंवला में मौजूद कुछ phytochemicals gallic acid, ellagic acid, pyrogallol, norsesquiterpenoid, corilagin, gerannin, elaeocarposin और प्रोडेल्फिनिडिन बी वन और बी टू में एंटीनियोप्लास्टिक कैंसर कोशिकाओं को नष्ट करने वाला प्रभाव मौजूद होता है। इन तत्वों की मौजूदगी के कारण ही आंवला का सेवन कैंसर के जोखिमों को कुछ हद तक कम करने में मदद कर सकता है। इसके साथ ही इस बात को भी ध्यान में रखना जरूरी है कि कैंसर एक घातक और जानलेवा बीमारी है, इसलिए इस बीमारी के उपचार के लिए घरेलू उपचार की जगह डॉक्टरी इलाज अति आवश्यक है। यूरिनरी सिस्टम संबंधित परेशानियों में राहत। यूरिनेशन न होने की समस्या बच्चे, महिला या पुरुष किसी को भी हो सकती है, लेकिन सामान्य रूप से यह समस्या बुजुर्ग पुरुषों में अधिक देखने को मिलती है। वजह यह है कि बढ़ती उम्र में बुजुर्ग पुरुषों की प्रोस्टेट ग्रंथि, वीर्य बनाने वाले ग्रंथि में सूजन आ जाती है। फाइव। ऐसे में आंवला का सेवन इस समस्या से राहत पाने का एक बेहतर विकल्प साबित हो सकता है। विशेषज्ञों के मुताबिक आयुर्वेद में कई ऐसे फल, फूल या जड़ी बूटियां शामिल हैं जिनमें ड्यूरेटिक, मूत्रवर्धक गुण पाए जाते हैं। इनमें आंवला का नाम भी शामिल है। पाचन प्रक्रिया में सहायक बिगड़ी पाचन प्रक्रिया को सुधारने में भी आंवला का जूस के फायदे कारगर माने जा सकते हैं। दरअसल कैंसर से संबंधित आंवला पर किए गए एक शोध में इस बात का जिक्र मिलता है कि इसमें स्टमैकिक स्टोमेचिक पाचन सुधार और भूख को बढ़ावा देने वाला गुण पाया जाता है। वहीं इस शोध में यह भी माना गया कि आंवला पेट के अल्सर और अपच की समस्या में सुधार करने में भी सहायक है। इसमें पेट में गैस की समस्या से राहत दिलाने की भी क्षमता मौजूद होती है। प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाए। आंवला खाने के फायदे में शरीर की प्रतिरोधक क्षमता में सुधार भी शामिल है। दरअसल journal on of pharmacognosy and phytochemistry के मुताबिक आंवला में ऊर्जा और प्रतिरोधक क्षमता दोनों को बढ़ाने की क्षमता मौजूद होती है, इसलिए इसे रोगों से बचाने वाला टॉनिक भी कहा जाता है। वहीं दूसरी ओर आंवला पर किए गए एक शोध में इस बात का जिक्र मिलता है कि आंवला में मौजूद एंटीऑक्सीडेंट गुण मुक्त कणों के प्रभाव को कम कर प्रतिरोधक क्षमता में सुधार कर सकते हैं।
हड्डियों को करे मजबूत। विशेषज्ञों के मुताबिक आंवला में एंटी इंफ्लेमेटरी, सूजन कम करने वाला गुण पाया जाता है। यह गुण आर्थराइटिस, गठिया की समस्या में होने वाली जोड़ों की सूजन को कम करने में मदद कर सकता है। वहीं इसमें प्रचुर मात्रा में विटामिन सी भी मौजूद होता है। विटामिन सी हड्डियों की मजबूती के लिए अहम माना जाता है। आंखों की रोशनी बढ़ाए। कंजक्टिवाइटिस में आंख के सफेद हिस्से में सूजन और ग्लूकोमा में रोगी की नजर कमजोर होने लगती। इसके लिए आंवला के जूस में शहद मिलाकर दिन में दो बार लेने की सलाह दी जाती है। वीडियो इंफॉर्मेटिव लगे तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें और अपनी सुझाव कमेंट में जरूर करें।